नमस्कार, मैं साकेत कुमार, आप Navbharat Times देख रहे हैं। जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के इस्तीफे की अटकलें लगातार तेज थी, लेकिन अब इसे लेकर बिहार सरकार के मंत्री विजय चौधरी ने साफ तौर से कहा है कि इस तरीके की कोई भी बात नहीं है, बिल्कुल बेबुनियाद बताया। सबसे पहले इस वीडियो में देखिए क्या कुछ कहते हुए नजर आ रहे हैं विजय चौधरी।
अब अब बोलिए, एक एक आदमी कोई बोलिए।
सर, ऐसी खबर आ रही है कि राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह जी ने इस्तीफा दे दिया है।
तो ऐसी खबर आपको भले आ रही है, लेकिन न हम लोगों को न पार्टी कार्यालय को किसी को ऐसी सूचना नहीं है।
ये इस्तीफे की खबर।
ललन सिंह के इस्तीफे ललन सिंह के इस्तीफे को लेकर पूरा चर्चा हो रही है सर, हर जगह।
आप क्या
ललन सिंह के इस्तीफे को लेकर चर्चा हर जगह हो रही है।
कहाँ चर्चा हो रही है? हमारे पार्टी ऑफिस में तो कोई चर्चा नहीं है, न जानकारी है। तो चर्चा अटकलें तो आप लोग पैदा करते हैं और अटकलों को आप लोग मार भी देते हैं।
राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन जी ही रहेंगे तो आगे सर।
अब एक आदमी बोलिएगा तब ना। हाँ,
सच्चाई क्या है सर? जो बातें चल रही है मीडिया में, आखिर उन मामलों में सच्चाई क्या है?
क्या
जो उनतीस तारीख को कार्यकारिणी की बैठक होनी है, उसमें क्या कुछ उलटफेर भी होगा आपकी पार्टी के भीतर?
तो उनतीस तारीख को जो न सिर्फ राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक हो रही है, राष्ट्रीय परिषद की भी बैठक हो रही है। दोनों फर्स्ट हाफ में राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक है और द्वितीय पाली में राष्ट्रीय परिषद की बैठक है। और आप सब लोग जानते हैं कि राष्ट्रीय कार्यकारिणी हो या राष्ट्रीय परिषद हो, इसके बैठक का आयोजन पिछले काफी दिनों से लंबित चला रहा था, मतलब ड्यू हो गया था, इसलिए भी ये आयोजन करने का फैसला किया गया है।
अविनाश, तू हमसे नहीं लेगा तो बाद में मत मांगना, तो हंगामा कर रहा है।
और दूसरी बात जो आप सब लोग जानते हैं, कुछ दिन में लोकसभा का चुनाव होने वाला है, फिर उसके साल भर बाद विधानसभा का चुनाव होगा। तो आखिर दो दो चुनाव सामने हैं और लोकसभा का चुनाव तो समझिए बिल्कुल सामने आ गया। तो उस परिस्थिति में जनता दल यू की तो राष्ट्रीय कार्यकारिणी और राष्ट्रीय परिषद की बैठक लाजमी है कि उन चुनावों में हमें हमारी क्या रणनीति होगी या हमारे जितने वर्कर या अलग अलग प्रदेशों से भी जो हमारे पार्टी के अधिकारीगण आएंगे वो किन मुद्दों पर आगे बात करना चाहते हैं, कैसे बात बढ़ाना चाहते हैं, या फिर इंडिया इंडी गठबंधन जो है, जो इंडी अलायंस है, इसमें भी अनेक पार्टियां हैं, चुनाव सामने है, सीटों के बंटवारे पे बात होनी है, तो इन सब मुद्दों पर तो पार्टी के अंदरूनी फोरम में या हमारे राष्ट्रीय कार्यकारिणी हो या राष्ट्रीय परिषद हो, इसमें बैठक करके इन मुद्दों पर विचार करना लाजमी है। ये होना ही चाहिए और ये हो रहा है, इसी के लिए बैठक निर्धारित है।
इन दिनों राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह की नजदीकियों की चर्चाएं तेज थी, जिसे लेकर यह कहा जा रहा था कि जो नीतीश कुमार है वो नाराज चल रहे हैं। और इसी बीच अब जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के इस्तीफे की बात चली थी, जिसे साफ तौर से बिहार सरकार में मंत्री विजय चौधरी ने कहा है कि ये बातें बिल्कुल बेबुनियाद है और ललन सिंह के इस्तीफा नहीं हुआ है। और भी क्या कुछ कह रहे थे विजय चौधरी, आपने इस वीडियो में देखा। फिलहाल इस खबर में इतना ही। नवभारत टाइम्स के साथ बने रहे। पटना से साकेत कुमार।